जाए हिंग सभी डिफेंस पेंसनर आप सबों का मैन अरेंद्र कुमार वेलनस केंसल्टेंट इंडर्पेंटर ट्रेनर लिविंग हैपली में स्वागत करता हूँ आज हम आठमे एपिसोड में हैं जहां कि मैं कंडक्ट कर रहा हूँ फ्री औस पेंसनर ट्रेनिंग जिसके तहत आज हम बताएंगे कि जो परिसानी हो रहे हैं उन सबों को कैसे दूर किया जाए तो परिसानी दूर करने के लिए हम तो कई वीडियो बनाते ही रहे हैं आज आठ साल हैं सत्तर साल हैं अस्ती साल हो चुके हैं या कोई बृध महिलाये हैं तो उनसे यह उमीद नहीं कि जा सकती तो असपर्स ने उनके लिए सर्विस सेंटर का प्राबधान किया है तो यहां मैं प्रमुखतर दो प्रकार की सर्विस सेंटर की बात करूंगा पहला जो की exclusive है और दूसरा common service center है तो ये दोनों service center का भी लाब आप उठा सकते हैं किस तरह से उठा सकते हैं इसी पर हम आज का वीडियो हम बात करेंगे क्योंकि आज से पहले जब असपर्स migration नहीं था तो आपका एक home branch होता था यानि कि जिस branch में जिस साखा में जिस bank की आप maintain करते थे अक्सर वही pension paying branch भी होते थे और आपके home branch भी कालाते थे यानि कि सारे transaction का भी history दिखाते थे बताते थे समझाते थे और pension के बारे में भी आपको explain करते थे कोई query है कोई complain है तो उसे भी attend करते थे पर असपर्स के migration से pension paying branch का concept totally खतम हो चुका है अब यह समझ लिजे यहां कि जो आपका home branch 5 km के अंदर, 2 km, 1 km के अंदर हुआ करता था और वही pension paying branch हो जाता था यानि कि single window में आपके सारे काम हो जाया करते थे अब वह महज एक आपके home branch रह गए हैं, pension paying branch नहीं रह गए हैं, यानि कि pension से related अब वह कुछ भी बात नहीं करेंगे कहने कार्थ यही है, जो काम आपके 5 km के अंदर ही हो जाया करता था, वह आप नहीं होने वाला, तो उसका alternate क्या निकाला है, ministry of defense ने, उसके बारे में हम बात करेंगे, उसी का नाम है common services center और a sports services center तो इसके लिए यहां क्या-क्या facility होंगे, कहा location है, कैसे आपको मिलेगी, अब इस services center में भी क्या-क्या चुनोतिया आने वाली हैं, उनके लिए क्या-क्या suggestion है, आपके pensioner के लिए और उस संस्था के लिए भी, और इसके साथ ही हम आपको bonus tips तो देंगे ही, तो आएए आप हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक देखिए, उससे पहले मैंना रेंदर कुमार, आप सबों से विनम्र निवेदन करता हूँ, आप चैनल को अवस से ही subscribe करें, अगर पहली बार आएं, लाइक करें और अपने साथ ही संबंधियों के साथ ही साजा करें, ता इन सब को सिंगल प्लेस में, यानि कि एक ही जगह से disburse कराने की योजना बन रही है, जो कि तीन जगह से अभी तक सैंक्सन हो रहा था, अब एक ही जगह से सैंक्सन भी होगा, और disburse भी होगा, तो यह तो अभी तक आप समझ ही चुके होंगे, इसी दिसा में क्योंकि यह नय आप प्रोजेक्ट है, डिजिटल इंडिया के तहत है, और डाइरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के तहत है, तो इसमें कई hurdles आ रहे हैं, विसेसकर डीवीटी के लिए जरूरी है कि आधार सीडिंग होना चाहिए, प्यूरिफिकेशन होना चाहिए, यानि कि आपके जो प्रि प्यूरिफिके नाम को ही आधार में सिडिंग कराना पड़ेगा, तो जो भी आपने सर्विस में रखा था नाम, जो भी आपने एजुकेशन में रखा था, वही प्यूरिफिकेशन में आया, अब अगर कुछ लोगों ने फैंसी नाम आधार में जेनरेट कर लिया, नाम रखना पड़ेगा, date of birth रखना पड़ेगा, क्योंकि आपके पास अब बिकल्प नहीं है अगर dbt का benefit लेना चाहते हैं, जो कि धीरे धीरे अनिवारे तह की ओर बढ़ रहा है, तो यह तो हो गया, अब मैं बताता हूँ कि इन सारी समस्याओं को कोई आधार से जूज रहे कि निका user ID नहीं आया, password नहीं आया, migration नहीं हुआ, पता नहीं चल रहा, वो take save है नहीं, उन्हीं सब के लिए या service center है, तो अभी तक 17 लाग से ज्यादा defense pensioner migrate हो चुके हैं, जिसमें से अधिकतर State Bank of India के हैं, अब जैसे ही उनकी समाप्त होती है, तो अगले bank, PNB, B.O.B और private bank, D.P.D.O. इन सब का भी number धीरधरे आने वाला, एक समय होगा जबकि सारे तथाकथित करीब 32 लाग हो सकते हैं, इतना तक सारे का pensioner का migrate हो जाएगा, अब जब migrate होगा, उन्होंने नया dispersing काम किया है, तो कई तरह की समस्याइं उन्हें भी आ रही है, और उससे ज्यादा pensioner क विशेश कर ब्रिध पेर्शनर को, इसी खयाल में आज मैंने यह आठमा स्रीजगर आए, जिसमें मैं आपको जानकारी दूँगा कि वो दो तरह की service center है, तो पहली service center, Aspurs Facilitation Center भी जिने का सकते हैं, वो आपको कहा मिलेगा, तो Aspurs के ही website जो है, अंबर पर है, यहाँ आपको मिल जाएंगे, तो यहाँ आपको service center locator अबलेवल है, यहाँ आपको state district pin code इंटर करके यहाँ आप सिरियली देख सकते हैं, यहाँ अभी तक करीब 1103, यानि कि 1103 service center का नाम दिया हुआ, जिसमें परमुखत, वो government organization ही है, DPDO है, AO है, LAO है, AO है, PCDA के जो साखा होते थे हर state में वो है, PAO है, यानि कि वो सारे record office हैं, जिसमें से करीब 36 center, जो DIAV है, आर्मी का, उनके द्वारा mine किये जा रहे हैं, इसके अलावे bank को भी किया गया, जिसमें State Bank of India को 446 branches को highlight किये गया है, जो की जहाँ ज़्यादा pensioner थे, PNB के हैं, KOTEC महंदरा के हैं, तो ये सब अभी already, इनसे MOU हो चुका है, ये अब service प्रदान करेंगे, इनके लिए sufficient, इनके branches में, इनके staff को, master trainer के द्वारा training दिया जा रहा है, manual दिया जा रहा, उनका क्या commission का amount होगा, किस तरह से उनका facility देना है, क्या कारिक्रम है, ये उनको तयारी किया जा रहा है, भविश्वे में, BOV और HDFC भी जुडने वाले हैं, और यह धीरे-धीरे service center का list लंबा होते चला जागा, दूसरा होता है, common service center, common service center का भी link, Spurs portal में available है, जो कि आपको मिलेगा, CSE locator टाइब में, जब आब https colon double slash spurs.defensepension.gov.in में जाते हैं, जब Spurs का जो official website है, इसी में top में, करीब 5th, 6th नंबर पर है, CSE locator, और या तो फिर आप जब क्लिक करते हैं, तो यह actual website में जाने के लिए बोलता है, या फिर direct भी CSE के website में जा सकते हैं, जो कि आपको available होगा, https colon double slash findmycsc.nick.in, यहाँ पर जाके आप देख सकते हैं, जो कि यह service center entire जो website है, पर develop करते हैं, सारे soft product जो हैं, इन ही के दोआरा national informatics center के दोआरा develop किये जाते हैं, जो कि MOU किया गया है, common services center के लिए e-governance services, India limited का एक PSU की तरह है, उसी के तहत यह काम कर रहा है, यह किसके अंदर काम करता है, तो ministry of electronics and IT, government of India के दोआरा काम करता है, जो कि last mile, जो अंतिम छोर के लोग हैं, जो पेंसनर हैं, उन्हें या कोई भी नागरिक हैं, उन्हें connectivity देने के लिए यह काम कर रहा है, especially जो कि remote area में रह रहे हैं, उनको यह सब दिया जाएगा, जो कि अभी करीब 2,96,682 operational outlets इनके तथा कथित रूप से काम कर रहे हैं, तो इनके पास भी आप जा सकते हैं, पर अब बात यहा आती है, कि जो पहले मजा था, यानि कि जो home branch ही pension paying branch हो जाते थे, आप कुछ भी लिख के दे देते थे, आपको CPPC के थुरू करवा देते थे, वह luxury आपको नहीं मिलने वाली हैं, तो यह तो आप जान ही लेजे, अब आगे की रण नीती, आपके लिए क्या होनी चाहिए, तो आपकी मदद हम या इसी प्रकार कर सकते हैं, या संस्था इसी प्रकार कर सकती है, आप अपने आपको बढ़ाईए, चेतना अस्तर को बढ़ाईए, चेतना के mark पर चलिए, यानि कि वह सारी जानकारी रखे, त पोलार में है, इस तरह से दो-तीन ब्रांच को लिया गया जहां की मास में, बेलगाओं में, जहां की मास में पिंस्नर हुआ करते थे डिफेंस में अस्तर, अब इतना तो समझ ही लिजे कि जो आपके पांच माइल, जो की आज करीब प्राइबेट बाइंग, नेस्नलाइज पांच सब मिला के कर लिजे, तो करीब 80,000 से ज़्यादा सा खाएं होती हैं, और यह सिर्फ अभी 1,103 ही है, तो आपकी पास मजबूरी है, आपको digitally literate होना ही है, और इन सारे facility को उठाना है, और इन सब की जरुवत ना पड़े, इसके लिए आपको स्वैम ही पोर्टल में जाके वो सब काम कर लिजे, लेकिन मैं यहाँ बात करूँगा कि उन services center में आपको क्या-क्या मिलेगा, तो यह सबसे पहले यह बता दूँ कि यह जो service center है, sports service center यहाँ free में service दिया जाएगा, यानि कि इसके जो भी charges bank को दिये जा रहे हैं, जो कि पहले के amount के आधा से भी कम है पर transaction होंगे, MIS generate होंगे, इस तरह से अलग modus operandi है, जो कि मैं अभी detail में नहीं बताऊंगा, उन्हें मिलेगा, यहाँ यही बता दूँ कि पेंसनर को कुछ भी रुपे देने की जरुवत नहीं है इन साखाओं पर, क्योंकि उनका reimbursement होता है, MOD के द्वारा, आपको क्या करना एक form है specific, उस form requisition, form को उस साखा में देना है, ताकि आपको सुविधा दे सकें और वही form दिखा के, और reimbursement भी करा सकें, हाँ, अब रुपे आपको लग जाएगा अगर आप उनके agent को home services चाहते हैं, तो उनके द्वारात्ता है किया हुआ, जो staff है, वो आएंगे, agent आएंगे, तो fit charges देना पड़ेगा, अब यहां यहां बता दू, कि यहां list भी मैं दूँगा आगले वीडियो में कि कौन-कौन से हैं, complete आपके जगह पर, यहां आप swim भी कर सकते हैं, यहां आपको बताऊं कि भविश्य में आपको क्या-क्या सुविधाएं दी जा सकती हैं, तो इसमे कई तरह की services हैं, उसमें process time हैं, कौन-कौन से center पर क्या-क्या मिलेंगे, यह सब हैं, तो इसमें मुख्यता आपको information दिया जाएगा, किसके लिए, कि आपका sanction हुआ की नहीं, उससे related, आप query कर सकते हैं, status जाम सकते हैं, payment मिला की नहीं, payment कम मिला, कितना मिला, आप pension slip ले सकते ह form 16 ले सकते हैं, query कर सकते हैं, PPO का copy ले सकते हैं, अगर कोई grievances raise करना है, वो raise कर सकते हैं, उसके tracking कर सकते हैं, grievances के क्या reply आए, चुकि आप यह माना जाता service center की service center वहीं लोग जाएंगे, जो कि swam अपने android में, tab में, pc में, laptop में नहीं कर पा रहे हैं, इतना digitally literate नहीं है, कि उ login ID, password जो आया है या नहीं आया, उसका use कर सकते हैं, यहीं पर service center आपको death reporting, missing reporting, family pension initialization, area दिलवाने में, disability का दिलवाने में, address अपडेट करने में, इस तरह की तमाम सुवधाएं आपको यहां दी जाएगी, और आपको यह जानना है कि आपके nearby service center आखिर है कौन, या तो per service center या common service center, हलाकि अभी तक लाख प्रियास किया जा रहा है, आपको मालूम ही होगा कि सरकार योजना एनाउंस करती हैं, पर उसे अंतिम चरन तक आने में कई hurdles आते हैं, कई बार ऐसा पाया जाता है, कि एनाउंस करने के बाद इतना हुंबर्क नहीं किया जाता है, अभी भी, ट्र तरह की services देना है, तो आप जो चुकी pensioner हैं, आपको मालूम है, उन्हें नहीं मालूम है, तो इस तरह की कई तरह की चुनाउतियां आ रही हैं, ये धीरे-धीरे ही चुनाउतियां होंगी, पर आपको मैं एक number साझा करता हूँ, जो की CGDA का है, अगर आपका नहीं हो रहा, त 011 दिल्ली का है, 20893784, फिर से बताता हूँ, 01120893784, जो CGDA का है, जहां कि अगर किसी भी प्रकार की परिसानी हो रही है, तो वहां भी कर सकते हैं, और उनके लिए email भी है, project copdad at the rate hub.nick.in है, तो इसमें कई तरह की आपको हो जाएगी, तो यहां आपके लिए सिर्फ अगर service willingness देने के लिए, एक form देना है, जो की branches में, जो की highlighted है, उसी में जाना है, आपको यहां ध्यान देना है, कि ऐसा ने कि किसी भी bank का नाम बोल रहा हूँ, DPDO बोल रहा हूँ, वहां जाना है, आपको यह सुनिश्चित कर लेना है, कि वह highlighted है, वह website में year mark किया गया है, उनसे MOU यू हो चुका है, तभी वह service दे पाएंगे, क्योंकि तभी वहां trained manpower को रखा गया है, तो एक महा जो form देखे, आप service center में काम करवा सकते हैं, अब इसके लिए, घर के पास जो हो रहा था, वह तो नहीं होगा, कुछ तो परिशानी है ही, और ये सब से भी नहीं हो रहा service center से तो अंतिम में sports का help line number मैं बताता हूँ, toll free number जो कि सिर्फ working hour of 5 days काम करते हैं, Saturday, Sunday नहीं करते हैं, 9.32, 6 o'clock साम तक करते हैं, toll free, 1800, 180, 5325, जो कि बड़े ही track record इसके सही नहीं रहा है, पिछले 6 महिने से ये बहतर से काम नहीं करते हैं, जितने परयापत मातरा में, जितना इन जितने की योजना है, तो उसके अनुसार इन्होंने toll free में customer care के staff को service engineer का number को नहीं बढ़ाए हैं, इसके साथ ही और भी line line number आपको बता रहा हूँ, 053 22421877, 053 22421879, 053 22421880, यह सब line line number है, तो यह सब का लाब उठाकर, आप कई तरह की परिसानियों से दूर हो सकते हैं, और यही मेरा यह आठमा जो है, एपिसोड, defense pensioner, sports pensioner training का यही उद्देश से है, मुझे उमीद है, आप अपने समस्याओं का समधान हमारे साथ कर पा रहे होंगे, अगर नहीं कर पा रहें तो मैं यथा संभव, यथा समर्थ कर पाऊंगा, आप comment कीजिए, आप अपनी समस्य करें, मैं अथा सिग्र, आपको reply देने का प्रियास करूंगा, अगर अगर आप अवी तक हमारे चैनल में पहली बार आए हैं, तो अवस्य ही सब्सक्राइब करें, ताकि इस चैनल को भी आपकी तरही प्रगती उन्नत्ती करने का अच्छा सुब असर मिले, बहुत बहुत ध